ये एक नहर और सिंचाई से संबंधित क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक छः मीटर चौड़ी और 1.5 मीटर गहरी एक नहर में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पानी बह रहा है। मतलब नहर देखे हो आप, जैसे नदी होती है उसी तरह से कुछ। तो कह रहा है कि 30 मिनट में ये नहर कितने क्षेत्रफल की सिंचाई कर पाएगी, जबकि सिंचाई करने के लिए 8 सेंटीमीटर गहरे पानी की आवश्यकता होती है। भाई कहीं पानी अगर सींचा जाता है, किसी खेत में भरा जाता है, तो वो क्यूबाइड फॉर्म में भरता है। कोई खेत है अगर उसमें पानी भरेगा तो ऐसे तो भरेगा ना। तो 8 सेंटीमीटर मतलब लगभग इतना मान लो गहरा पानी की ज़रूरत होती है, लेकिन वो नहरा जो है वो डेढ़ मीटर गहरा है। डेढ़ मीटर का मतलब जान रहे हो, खोपड़ी बराबर होगा लगभग, इतना बड़ा है। तो आप इसे समझने की कोशिश करिए, मैं आपको इंग्लिश में बता रहा हूँ। क्वेश्चन इंग्लिश में सुन लीजिए। कह रहा है water in a canal six metre wide and 1.5 metre deep is flowing with a speed of 10 kilometre per hour, how much area will be irrigate in 30 minute if 8 centimetre of standing water is needed. Standing water का मतलब भरना है, यानी 8 सेंटीमीटर ऊंचाई तक पानी भरना है उस खेत में, उससे ज़्यादा नहीं, नहीं बूड़ जाएगा, डूब जाएगा सब। लिखिए जो दिया लिखिए। देखिए ये कैनल का एक चित्र आपको दिख रहा है नहर का, कुछ इस तरह से नहर होती है जिससे सिंचाई किया जाता है। अगर आपने देखा होगा पानी आता है तो इसकी गहराई ज़्यादा होती है। देखो इसमें ढेर सारा पानी इकट्ठा होता है जो आपको दिख रहा है ना, लेकिन जो खेतों में भरा जाता है पानी वो कुछ ऐसे भरा जाता है, जबकि ये पानी नहर से भी खींचा जाता है, ऐसे पाइप से निकलता है और ट्यूबवेल से भी चलता है। तो खेतों में देखो इतना इतना पानी भरा जाता है, बस इतना इतना ऊंचा ना, लेकिन नहरों में खूब बड़ा बड़ा मतलब गहरा गहरा पानी होता है, खूब सारा सारा ढेर सारा पानी होता है जैसे देख रहे हो। तो यही इस क्वेश्चन का पूरा मतलब है, क्या करना है। चलिए लिखिए, दिया है जो दिया है उनको मैंने लिख दिया सिंपल सिंपल वाला। इसमें एक चीज़ समझने वाली है। देखो साथियों, बी यानी इसकी विड्थ तो 6 मीटर है जो चौड़ाई, ठीक है, गहराई मतलब ऊंचाई, ठीक है, डेढ़ है मीटर में। स्पीड जो दिया है ना बाबू, इसको समझो, ये आपकी नहर की लेंथ हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? कह रहा है कि 10 किलोमीटर पर घंटे, यानी एक घंटे में 10 किलोमीटर। तो आप कह सकते हो कि 60 मिनट में मतलब एक घंटे में ये 10 किलोमीटर यानी 10,000 मीटर जो है वो बह रही है। 60 मिनट में 10,000 मीटर बह रही है। तो ये 30 मिनट में कितना बहेगी? 5000 मीटर बहेगी ना 30 मिनट में। क्यों? क्योंकि हमें 30 मिनट में ज्ञात करना है कि चाल से बह रही तो 30 मिनट में कितने क्षेत्रफल की सिंचाई कर पाएगी। तो 30 मिनट में यह 5000 मीटर आगे बढ़ जाएगी, है ना, समझ रहे हो? लेकिन इतना ही सही काम नहीं चलने वाला है, इसमें अभी कुछ हम लोग और करेंगे। लिखो, चूंकि 100 सेंटीमीटर बराबर वन मीटर, यहाँ आप लिखो 100 सेंटीमीटर बराबर वन मीटर होता है, इसलिए यहाँ पर लिखो आठ सेंटीमीटर, हमें क्या करना है, आठ सेंटीमीटर गहराई की सिंचाई करना है, इसको हम मीटर में बदल लेंगे, ठीक है बबुआ। तो आप एक काम करो, पहले एक का निकाल लो, एक सेंटीमीटर बराबर एक बटा सौ मीटर, ओके। इसलिए नीचे लिख लो आठ सेंटीमीटर बराबर आठ गुणे एक बटा सौ, ये क्या हो गया मीटर, यानी हमें इतना ऊंचाई की क्या करना है, सिंचाई करना है। ये मैंने मीटर में क्यों निकाला, इसलिए क्योंकि नहर जो जा रही है वो मीटर के मतलब दिया गया मीटर में, ये सब मीटर में दिया है, तो सिंचाई जो हमें करना था वो सेंटीमीटर में बोल रहा था, उसको मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया। ओके डन, चलो इसको लिखो फटाफट। ये सिंचाई करने वाली ऊंचाई है, इसको हल बना करो, ऐसे रख दिया जाएगा। देखिए चूंकि नहर के पानी से सिंचाई हो रही है तो नहर का जो वॉल्यूम होगा आयतन होगा, और जो क्षेत्र हमें सींचना है उसका वॉल्यूम दोनों बराबर होगा, क्योंकि पानी जा करके नहर से खेत में जा रहा डायरेक्ट, समझ रहे हो। तो दोनों का वॉल्यूम हम इक्वल कर देंगे और हमें जो निकालना वो मिल जाएगा। इधर लिखिए, क्या लिखोगे, दोनों का बराबर होगा तो आप चाहे तो ऐसा लिख लीजिए, लिखिए चूंकि नहर के पानी से खेत की सिंचाई हो रही है इसलिए नहर का आयतन सींचे जाने वाले खेत के आयतन के बराबर होगा। कुछ लोग कहेंगे खेत का आयतन निकालेंगे कि क्षेत्रफल निकालेंगे, भैया अब तक तो हम खेत का क्षेत्रफल निकालते थे, सही बात है, लेकिन खेत में साथी मेरे जब पानी भरा जाएगा तो पानी ऐसा नहीं कि वो एक पट्टी जैसे फैल जाएगा, पानी जितना ज़्यादा भरेगा ऐसे ऊपर उठता जाता है ना। मान लो किनारे बड़ी बड़ी मेड़ बंधी है तो पानी ऐसे ऐसे भरता चला जाएगा ना, तो क्यूबाइड के फॉर्म में पानी भरेगा, उसका हम आयतन निकालेंगे, ठीक है। तो लिखो एरिया मतलब क्षेत्रफल इंटू आठ बटा सौ, आठ बटा सौ ये वो ऊंचाई है जितना हमें क्या करना था, सिंचाई करना था, ठीक है। नहर वाले में बात करें तो नहर की क्या हाल चाल है, 1.5 मीटर, इसे अगर हम सेंटीमीटर में बदलेंगे तो कितना आएगा, ये सेंटीमीटर में दिया था ना, तो ये 1500 सेंटीमीटर आएगा। क्लियर। चलो इनके मान रख दो, लेकिन आप 1500 का आयोग करोगे, जैसे है वैसे लिख दो ना, जैसे है वैसे लिखो फटाफट। चलो हाँ, तो ये जैसे है वैसे लिख दीजिए, इसमें कुछ भी मत करिए, कोई चेंजिंग मत करिए, इसको हटाइए। आइए इसकी जो लंबाई है, यानी हम क्या कर रहे हैं इधर साइड में, नहर की वॉल्यूम निकाल रहे हैं, लेंथ ब्रीथ एंड हाइट। इसकी लेंथ अभी जो हमें मिली है वो कितना मिली है जानते हो, भाई वैसे तो मिली है पाँच हज़ार, यही तो तीस मिनट में था ना। पाँच हज़ार गुणे और क्या था, वन पॉइंट फाइव इसकी हाइट थी, तो लिख लो फिलहाल के लिए पाँच हज़ार गुणे ब्रीथ मतलब छः मीटर, तो इसे छः गुणे वन पॉइंट फाइव, ये सभी मीटर में है। इनको हल करिए। हमें क्या करना है, एरिया निकालना है, उस एरिया को कुछ नहीं रखना है, वो सीधा सीधा आ जाएगा। चलो अब ये एरिया बराबर क्या हो जाएगा, इधर से इधर जाएगा, भाग में आएगा, ये पलट जाएगा। इसका मतलब क्यों, पाँच हज़ार गुणा छः गुणा वन पॉइंट पाँच, तो ये पलट जाएगा भैया, मल्टीपल में कर दो सौ बटा आठ। क्यों सही जा रहा है कि नहीं, पहले एक बार बताओ मुझे, ये कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, बोलो। कोई गड़बड़ नहीं हो रहा है, लिखो लिखो, इसको हल करते हैं। अब सरलीकरण करते हैं, क्वेश्चन स्क्रीन से रफा कर दीजिए, दफा कर दीजिए। चलिए आइए इनको हल करेंगे। पाँच हज़ार ऐसे लिख देंगे, छः गुणा पंद्रह बटा दस इसको लिखा जा सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। ये सौ बटा आठ। अब देखो यहाँ एक काम कर लो, जीरो से एक जीरो कट जाएगा, आप इनको आप काट सकते हो अगर काटो तो, दो से काट दो, दो चौक आठ, दो तिहाई छः, ठीक है, पक्का हो रहा है ना, मस्त हो रहा है। अब देखो क्या कर सकते हैं इसको, एक काम और भी कर सकते हैं, वो क्या है भाई, हल करना है, कैसे भी करके आप सिंप्लीफाई कर लो, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। चलो इनको भी चार से हम काट सकते हैं तो ये पच्चीस आएगा। फाइनल में आपका ये आ रहा साथी मेरे पाँच सौ, ये आपका काट के रखे हो तो आप तीन आया था, और पंद्रह में गुणा कर लो पैंतालीस, और ये गुणा हो जाएगा आपका पच्चीस। इन सब का आप एक बार मल्टीपल करोगे फटाफट तो आपका जो भी आएगा लगभग इतना आएगा, कितना, सेंटीमीटर क्यूब, ये आंसर आएगा। क्योंकि इसमें कुछ पूछा नहीं है कि क्या कैसे किसमें लिखना है, जो भी आए वैसे लिख दीजिए, ठीक है। एनी डाउट किसी को बोलो नहीं ना, फटाफट नोट कर लीजिए, कुछ भी कहना है तो बोलिए। इस तरह से आपका एक्सरसाइज 13.3 का जो है वो खात्मा होता है। इसमें का लास्ट क्वेश्चन आप लोग होमवर्क कर लेंगे। रेगुलर जुड़ो, हम आपको ज़रूर देखते रहते हैं, कुछ भी कमेंट करो सब देख रहे हैं।